Jaipur जिला कलेक्ट्रेट सभागार में कृषि तकनीक और उद्यानिकी को लेकर बैठक आयोजित की गई। जिला कलेक्टर जगरूप सिंह यादव की अध्यक्षता में आयोजित की गई इस बैठक में कृषि प्रौद्योगिकी को लेकर चर्चा की गई, जिसमें बताया गया कि Jaipur जिले की भौगोलिक परिदृश्य को देखते हुए फसलों का निर्धारण कर उन्नत किस्म की फसलें तैयार की जाए, जिसके लिए किसानों को जागरूक कर अधिक से अधिक लाभ और पैदावार करने और करने की ओर जोर दिया जाए। साथ ही Jaipur जिले में सिंचाई के पानी की समस्या को देखते हुए पानी की बचत और ध्यान देने के निर्देश दिए गए। साथ ही Jaipur जिला कलेक्टर ने उद्यानिकी पर जोर देते हुए कहा कि Jaipur जिले में उद्यानिकी के लिए उन्नत किस्म के पौधों का चयन कर नर्सरी में उगाया जाए और कम से कम लागत में उनको विकसित कर प्लांटेशन के काम में लिया जाए।
यहाँ Jaipur की स्थानीय जो सोइल पैटर्न है, जैसा मृदा का किस्म है, तो सोइल कार्ड जारी हो रखे हैं, तो उसके हिसाब से इस फसल चक्र ऐसा आप चुने जो कम बारिश में हो सकता हो, कम पानी में हो सकता हो, ऐसी फसलों का चयन करें जो सीधे किसान को लाभ और उसकी आमदनी बढ़ाएं, विपणन में उसको कम से कम समस्या आए और जल के संग्रहण की जो क्षमता की डीपीज बनाते हैं वो क्लस्टर में बनवाएं। तो मुझे बताया गया कि और ऐसे पौधों का चयन करें, ऐसी एग्रोनॉमी लाएं जो यहाँ के अनुकूल हो, जो Jaipur ज़िले के अनुकूल हो। जैसे काफ़ी जगह पे सोइल का स्ट्रक्चर है, वहाँ काली मिट्टी है तो वहाँ चना अच्छा हो सकता है। सहजने के पौधे जो औषधीय पौधा है वो मुझे बताया गया कि एक हज़ार की संख्या में लगाए गए। क्लस्टर अप्रोच में सहजना लेना चाहिए। उद्यानिकी की फसलों पे फोकस करें जिससे फसलों का फसली चक्र में डाइवर्सिफिकेशन होता है, स्थायी आमदनी भी।